Greetings everyone, मेरे पास बहुत सारे calls और requests आये थे कि मैं एक बार यह बता दीजे कि subject change कैसे होता है, क्या 12th में subject change हो सकता है, क्या हम सिर्फ 11th में subject change कर सकते हैं, ठीक है, इस तरह के बहुत सारी queries आई थी, तो I thought कि एक आपको मैं समझा दो पूरा procedure, कि अगर आपको subject change करना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, understood, तो देख लेते हैं कि subject change grade 12 में हो सकता है या नहीं, तो मैं कहूंगी बिल्कुल हो सकता है, ठीक है, इसके लिए एक set procedure है, जो CBSE ने fix किया हुआ है, तो school को और students को वही set procedure जो है, वो follow करना पड़ता है, if they want to change their subject, तो मैं आपको वही procedure समझा देती तो अगर आपका school कहे कि नहीं, आपका subject change अब नहीं हो सकता, तो ऐसा नहीं है, वैसे तो, ठीक है, हाला कि थोड़ा सा difficult है, कोशिश हमेशा ये करना, बतलब मैं इस चीज़ को promote बिल्कुल नहीं करूंगी, कि आप 12 में आके subject change करें, क्योंकि इसके जो main नुकसान है, वो ये क्योंकि basics होती नहीं है, suddenly पढ़ना पड़ता है, तो हो सकता है, आप उस पे अपना जो पूरा effort है, वो लगा भी दो, तो हो सकता है, results शायद ना आये हो, थोड़ा thoughtful होना पड़ेगा, मतलब ये बहुत major decision है, ऐसे ही नहीं ले सकते हैं, लेकिन in case आपको एकदम लेना ही पड लिया हमने और हमारा मतलब 11 करने के बाद भी उस subject पे पकड़ आप नहीं बना रहे हो, जो भी आपके subject weakness है, तो फिर अंध में आपको लगता है, नहीं अब तो करना ही पड़ेगा, नहीं हो रहा मेरे से, तब जाके आप इस option के बारे में सोच सकते हैं, मैं बस आपको procedure समझ ही चल रहा है, मतलब असी procedure को follow कर रहा है CBSE, जिसमें करना यह होता है कि आप यह देखो, parent या candidate, subject change के लिए apply कर सकता है, एक proper format annexure 1 करके आता है, वो annexure 1 मैं आपको बता दूंगी, तो basically उस annexure 1 में क्या होता है, request of student and parent, जो subject change का है, वो request भर दिया कि हाँ हमें change करना है, इसके सा relevant documents attached करने होते हैं, तो relevant document हो गया, अगर आपने school change करा है, तो previous school का report card और TC लगेगा, अगर change किया है तो, और अगर नहीं change करा है, उसी school में हो, तो report card previous class की लगानी पड़ेगी, उसके बाद में medical ground पे अगर change कर रहे है, जैसे कि physical education है, और उसमें बहुत ही practically, you know, physical activity करनी पड़ है, medically unfit है, तो अगर वो reason है, तो वो attach करना पड़ेगा, सारी चीजे, और जो भी मतलब, एक subject change से related, जो भी आपके reason है, उस reason को support करता हुआ, जो document है, वो सारा attach करना पड़ेगा, और ये कब तक करना है, ये करना है, आपको 15th July तक, यानि इस academic session में, 15th July तक, आपको ये decide करके school को दे देना रहेगा, ये सारे documents, ठीक है, this is annexure one only, उसके बाद में next step क्या होता है, next step ये होता है, कि school को मतलब 15th July तक, जो है, वो ये सारे documentation, जो भी बच्चों ने अपना दिया है, वो सब लेके compile करना होता है, analyze करना होता है, मतलब 15th July तक, बच्चे ने submit किया, school को analyze करना हो relevant है, क्योंकि, मतलब हर कुछ ही उठा के CBSE को नहीं भेज सकते, validity देखनी होती है कि क्या वो चीज जो भेजी जा रही है, वो CBSE में उसकी मान्यता होगी, मतलब, you know, अगर कुछ irrelevant सा कुछ भेज दिया, तो फिर गरबर है न, फिर school को सुनना पड़ जाएगा, तो school को देखन पड़ेगा कि valid है या नहीं है, okay, so उसके लिए भी इन्होंने 15 जुलाई का ही date दिया है, जहां पर performance देख लिया, 9th and 11th में, मतलब, कैसा था बच्चे का, वो cope-up क्यों नहीं कर पा रहा है, क्या वो subject उसके लिए, मतलब, नया है, या teacher की तरफ से कोई issue है, मतलब, reason क्या है, उस subject में, क्या पता, affiliation था ही नहीं, और बच्चे ने opt कर लिया, school के पास, मतलब, authorization नहीं था, वो subject चलाने का, फिर भी चला दिया, whatever is the reason, the school has to analyze, और school को analyze करने का time भी 15 जुलाई तक, यानि इस session के 15 जुलाई तक, बच्चा भी दे दे, और school आगे भेजने लायक है या नहीं या basically, वो check कर ले, ठीक है, इस second option तो ये बोलता है, उसके बाद में, school को next seven days में, next step क्या है, next seven days में, within seven days, यानि कि 21st July तक, सारा जो भी schools to compile all subject change cases in 10th and 12th, tabular form में एक performa होता है, उस performa के according tabular form में सारा जो भी data है, वो compile करना होता है, understood, compile करके वो regional office को forward कर देंगे, समझे, 15 July तक student ने submit किया, 15 July तक ही, school ने analyze कर लिया, analyze करने के बाद में, within next seven days, वो CBSE को forward हो जाना चाहिए, ओके, और recommendation of subject teacher, जो भी principal का recommendation है, और जितने जो भी needed mark sheet वगेरा है, सब कुछ attach कर दिया, documents वगेरा, and CBSE को forward कर दिया, within seven days, यानि 21st July तक CBSE के पास, वो सारी चीज़े बहुत जानी चाहिए, उसके बाद next step क्या होता है, regional office जो है, वो आपको, या मतलब school को ये बताएगा, कि क्या कमी रह गई, इसमें हमें ये भी दो, ये भी दो होता है न, उनके according, और भी documentation अगर needed है, तो deficiency जो भी कमी है, वो 20th August, यानि महीना भर अप्रोक्स ये ले रहे हैं CBSE to analyze the request, तो कोई भी कमी होगी, तो फिर they will communicate to the school again, फिर school को वो कमी जो है, वो वापस अगले seven days में पूरी करनी होगी, यानि 27 अगस्त तक, जो भी उनको fulfillment करना होगा, जो भी कमी बताई गई है CBSE के द्वारा, तो वो next seven days, यानि के 27th August तक ये हो जाना चाहिए, उसके बाद अगला step है, last date for according approval by CBSE, ये है 15 September तक, 15 September तक CBSE, LOC होता है न, list of candidates जो CBSE release करता है to give the board examination, तो वो 15 September तक हो जाता है, और in case of change of any subject on account of direct admission ये है, कि मतलब 10th or 12th, board class में generally admission नहीं होता है, उसमें जो admission होता है, उसको direct admission बोलते हैं, तो उस case में जो है, वो भी 15 July तक ही करना है, जैसे parent का transfer हो गया, तो फिर 12th में admission लेना ही पढ़ गया, अब transfer case का क्या कर सकते हैं, तो इस तरह के changes भी, मतलब 15th July तक है, and change of subject on account of director within seven days of declaration of first chance of compartment, तो वो भी within seven days of admission भेज देना जरूरी है, understood, direct admission तो चलो, इतना मुझे नहीं लगता, main है, जो ये general procedures है, fine, तो ये subject change का procedure है, तो अगर आप भी कुछ सोच रहे हैं, ऐसा major change अपने उसमें, तो 15th July तक सारे documentation के साथ school को दे देना है, समझे, तो होता क्या है, कि LOC जो है, वो September में finalize वो कर देते हैं, और ये LOC का मतलब है, ये उसमें जो print होके आगया board की तरफ से, exam आपको उन्ही subjects में देना पड़ेगा, तो list of candidates और उनके subject, उनका photo, उनकी सारी detail board के पास होती है, board वो भेजता है, तो फिर उसमें अगर आपके subjects नहीं आएं, listed, तो से check करना, और changes का procedure मैंने बता ही दिया है, और जो भी changes ये procedure, जो भी हुए है, वो LOC जो CBSE भेजता है, उसमें आपको cross check करना है, कि हमारा जो भी recommendation था, वो approved हुआ या नहीं हुआ, and this is how the subject change procedure is followed by CBSE, तो ऐसा कुछ भी है, तो मैंने सिखा दिया है, समझा दिया है, अब आप follow क सकने है, लेकिन ध्यान रखना, यहां एक line लिखी हुई है, only one request each for class 10 and 12 will be accepted from each school, तो ये थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात है, तो इसलिए सोच समझ के, understood, so this was the procedure, I hope you understood, but मैं recommend तो कभी नहीं करूंगे कि go for subject change, बस हां समझा दिया है, कि बहुत जादा need है, तो you can do it, okay children, thank you. झालके